What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Stellar family. तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। तो ये जो वीडियो है ये हर एक एग्जाम के लिए आप लोगों को फायदा पहुंचाने वाली है, चाहे आप लोग इंडिया के अंदर किसी भी एग्जाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो। यहाँ पर यूपीएससी या ईपीएफओ लिखा हुआ है, इसका मतलब ये नहीं कि बस इन्हीं एग्जाम में फायदा पहुंचाएगी, आप लोगों को ये स्टेट के जितने भी एग्जाम होते हैं उनके अंदर फायदा पहुंचाएगी और किसी भी एग्जाम की आप लोग तैयारी कर रहे हैं ये एक अच्छा लेवल आप लोगों का तैयार कर देगी, ताकि आप लोग उस एग्जाम में जाकर कंफर्टेबल फील करो। बस आप लोग एक छोटा सा काम करना है, जैसे ही स्क्रीन पर आप लोगों को क्वेश्चन दिखेगा, मेरे आंसर बताने से पहले एक बार खुद से उसको अटेम्प्ट कर कर देखिए। इससे ये होगा अगर आप लोग उसको यहीं पर ही एक बार गलत कर लेंगे तो फिर एग्जाम में आप लोग उसको गलत नहीं करेंगे। सही होता है तो अच्छी बात है, गलत हो जाता है तो और भी अच्छी बात है। इसका मतलब ये होगा कि अब एग्जाम में आप लोग उसको याद रखोगे, क्योंकि गलती जो है नॉर्मली इंसान याद रख लेता है। तो इससे काफी अच्छा फायदा आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इसी के साथ में वीडियो कंप्लीट होने के बाद में अपना स्कोर जरूर देखा कीजिए कि आप लोगों का स्कोर बढ़ रहा है या घट रहा है। अगर घट रहा है तो थोड़ा सा देखिए कहां पर कमी रह रही है, आप लोगों को उसके ऊपर किस तरीके से काम करना है, और बढ़ रहा है तो फिर अच्छी बात है और अच्छे से आप लोगों को फोकस देकर आगे बढ़ना है। और वीडियो सुनने के बाद में लगेगा कि पीडीएफ आप लोगों को चाहिए तो टेलीग्राम से जाकर इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक वीडियो के नीचे आप लोगों को इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ओके, तो आइए आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में बात की जा रही है यहाँ पर पेंगोंग तोशो लेक के बारे में। ये लेक रिसेंटली अभी न्यूज में थी, तो इसकी लोकेशन आप लोगों को पता होना चाहिए कि कहां पर है ये। पहला बोला गया है इंडिया में, दूसरा नेपाल में, तीसरा चाइना में और चौथा तिब्बत में। तो यहाँ पर कंफ्यूज आप लोगों को होने के लिए यहाँ पर एक तरीके से ये भी दे दिया कि दोनों को ऑप्शन यहाँ पर दे दिए गए हैं। तो अगर तिब्बत दे रखा है, चाइना का पार्ट माना जाता है वैसे, पर लेकिन अगर अलग से भी तिब्बत दे रखा है तो तिब्बत आप लोग आंसर लगाइएगा, ठीक है। तो सही आंसर यहाँ पर क्या है, A B C F D. तो इसका आंसर है सही यहाँ पर ए, यानी कि इंडिया। एक बार मैप में आप लोग निहार लीजिए, ये देखिए ये हमारी कंट्री हो गई यहाँ पर। ये आप लोग यहाँ पर ये वाला लोकेशन देखिए, ये है बेसिकली ये लेक। तो ये जो लेक है यहाँ पर बॉर्डर पर है इंडिया और किसके, तिब्बत के, यानी कि जो चाइना का पार्ट है। तो यहाँ पर ये वाला आप लोग देखिए, यहाँ पर ये थोड़ा सा इसका जूम वर्जन है। तो ये बेसिकली जो यहाँ पर लेक हो गई, ये है यहाँ पर लेक, ये वाला पोर्शन इसका इंडिया में है और ये वाला पोर्शन तिब्बत यानी कि चाइना के अंडर है, ठीक है। तो रिसेंटली अभी यहाँ पर इंडियन और चाइनीज जो आर्मी है वो आमने सामने आकर खड़ी हो गई थी, तो इसकी वजह से यहाँ पर ये जो रीजन है ये न्यूज में आ गया था। कई बार ऐसा होता है कि इंडियन और आर्मी और चाइना आर्मी जो रहती है उन्हें आमने सामने आ जाती है और डेडलॉक बन जाता है। जैसे डोकलाम डेडलॉक आप लोगों को याद होगा, जो कि भूटान के पास वाला एरिया था, वहां पर भी हमारी कंट्री और जो चाइना की आर्मी की जो जो आर्मी है दोनों में डेडलॉक हो गया था। तो इसका नाम आप लोग याद रख सकते हैं, पोंगोंग तोशो या फिर इसको हाई ग्रास, ये एक हाई ग्रास लैंड लेक और इसी के साथ में इसको पोंगोंग लेक के नाम से भी जाना जाता है। तो ये लगभग जो सिचुएटेड है ये है चार हजार तीन सौ मीटर की ऊंचाई पर और लगभग 134 किलोमीटर ये एक्सटेंड है जो कि इंडिया से लेकर तिब्बत की साइड में जाती है, यानी कि इंडिया की साइड से तिब्बत में एक्सटेंड है यहाँ पर ये, ठीक है। तो याद रख सकते हैं यहाँ पर इसके बारे में। तो आंसर इसका ए हो गया। ओके, ये हो गया इसका आंसर। आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने यहाँ पर बात कर रहे हैं वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग के बारे में। तो ये रैंकिंग किसके द्वारा रिलीज की जाती है, ये है क्वेश्चन। ए ऑप्शन में बोला गया नीति आयोग के द्वारा, बी में बोला गया यहाँ पर टाइम्स हायर एजुकेशन, सी में बोला गया यहाँ पर Cornell University with IIT Madras, D में बोला गया है Ministry of Human Resource and Development. सही आंसर यहाँ पर क्या है, A B C F D. तो जो सही आंसर यहाँ पर इसका है ये है बी। ये थोड़ा सा डिटेल में इसके बारे में जान लेते हैं। अभी रिसेंटली इसके द्वारा पहली बात यहाँ पर यह कि इसका सोलहवां एडिशन यहाँ पर यह प्रस्तुत किया गया है वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग का। तो ये जो सोलहवां एडिशन यहाँ पर प्रस्तुत किया गया इसके द्वारा, ये जो रिलीज किया जाता है ये यहाँ पर टाइम, ये टाइम्स हायर एजुकेशन के द्वारा रिलीज किया जाता है, जो कि एक वीकली मैगजीन है लंदन बेस्ड, यानी कि यूके की एक मैगजीन है जो कि यहाँ पर बेसिकली हायर एजुकेशन के ऊपर फोकस देकर चलती है। पहला जो इसका इशू यहाँ पर आया था ये, ये आया था इसका 1971 में, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, जब से ये मैगजीन स्टार्ट हो रखी है तो पहला इशू इसका 1971 में आया था। अब की बार जो रैंकिंग तैयार की गई है ये लगभग 1300 यूनिवर्सिटी इसमें इंक्लूड की गई है, उसके बाद में रैंकिंग यहाँ पर तैयार की गई है और लगभग 92 कंट्री यहाँ पर पार्टिसिपेट करी है इस पर्टिकुलर ये यूनिवर्सिटी की रैंकिंग तैयार करने के लिए। हमारी कंट्री की जो यूनिवर्सिटी है टोटल छप्पन यूनिवर्सिटी इसमें यहाँ पर काउंट की गई है और अगर देखेंगे आप लोग यहाँ पर लास्ट ईयर हमारी 49 यूनिवर्सिटी थी, यानी कि और ज्यादा यूनिवर्सिटी यहाँ पर काउंट की गई है। अगर वर्ल्ड में बात करें तो हम लोग यूनिवर्सिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से पांचवें नंबर पर हैं जितनी रिप्रेजेंटेशन हमारी यूनिवर्सिटी की है, पर लेकिन अगर एशिया में बात करेंगे तो हम लोग तीसरे नंबर पर है, यानी कि हमसे ज्यादा जापान और चाइना की यूनिवर्सिटी है और तीसरे नंबर पर हमारी यूनिवर्सिटी है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी फिर से यहाँ पर कंसेक्यूटिव ईयर में चार भी बार यहाँ पर यानी कि फोर्थ टाइम अपनी फर्स्ट पोजीशन बरकरार है यहाँ पर, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं जो आप लोग इसके बारे में याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने यहाँ पर बात कर रहे हैं N A T G R I D. तो ये है यहाँ पर नेट ग्रिड, इसके बारे में बात की जा रही है और सही स्टेटमेंट क्या है ये आप लोगों को बताना है। बोला गया है कि ये हमारी कंट्री में एक एम्बिशियस काउंटर टेररिज्म प्रोग्राम है। दूसरी स्टेटमेंट में बोला गया कि ये कनेक्ट करता है डिफरेंट फेज ऑफ डेटा, जो ऑर्गेनाइजेशन है इसके साथ में जो यूजर है और इसी के साथ में जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी है उनको एक्सेस होती है यहाँ पर डेटा की थ्री इसके थ्रू, ताकि यहाँ पर चीजों को एक तरीके से जो मॉनिटर किया जा सके। नेक्स्ट बात की जा रही है यहाँ पर पोस्ट पुलवामा अटैक, हमारी कंट्री में यहाँ पर ये इस तरीके की ऑर्गेनाइजेशन बनाएगी ताकि सिचुएशन को हैंडल किया जा सके। सही आंसर क्या है? ए में बोला गया वन ओनली, बी में बोला गया वन एंड टू, सी में बोला गया टू एंड थ्री, डी में बोला गया one and three. A B C F D सही आंसर क्या है? तो जो सही आंसर है इसका यहाँ पर ये है इसका बी, यानी कि फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। हमारी कंट्री में जो ये बनाया गया जिसको नेट ग्रिड बोला गया, इसको बोलते हैं बेसिकली नेशनल इंटेलिजेंस ग्रिड, ये इसकी फुल फॉर्म है नेशनल इंटेलिजेंस ग्रिड। ये जो भी सोशल मीडिया अकाउंट है जो कि ह्यूज डेटा यहाँ पर हमारी कंट्री में देखने को मिलता है, कौन कहाँ से आ रहा है, कहाँ पर जा रहा है, बैंकिंग, टेलीफोन डिटेल, ये सारी चीजें यहाँ पर देखने को मिलती हैं, ताकि अगर कोई ऐसी एक्टिविटी होती है कि किसी का पैसा ट्रांसफर किया गया किसी टेररिस्ट एक्टिविटीज को, उसको यहाँ पर काउंट किया जा सके और इसी के साथ में सारे डेटा को एनालिसिस किया जाता है ताकि जो काउंटर टेररिज्म ऑपरेशन है उनको मेंटेन रखा जा सके और हमारी कंट्री में कोई भी टेररिस्ट एक्टिविटी देखने को न मिले। जब मुंबई जब मुंबई टेररिस्ट अटैक हुआ था यहाँ पर ये 26 बाई 11, तो तब से लेकर हमारी कंट्री में ये ऑर्गेनाइजेशन पिक्चर में आई थी, ठीक है। तो ये यहाँ पर पुलवामा अटैक जो दिया गया यहाँ पर ये गलत इन्फॉर्मेशन है, ये मुंबई अटैक के बाद में हमारी कंट्री में ये स्टार्ट हो गई थी, यानी कि 2008 के बाद में यहाँ पर आप लोग इसको बोल सकते हैं। तो इसके बारे में जो आंसर हो गया यहाँ पर बी सही हो गया। आगे चलता हूँ। और हाँ, एक और छोटी सी बात, कभी आप लोग कंफ्यूज हो जाओ, अब तक इसको पूरा इंप्लीमेंट नहीं किया गया है, फेज्ड मैनर में इसको इंप्लीमेंट किया जा रहा है, ठीक है, ताकि यहाँ पर जो सिचुएशन है वो प्रॉपर वे में हैंडल की जा सके। क्योंकि जब बात करते हैं यहाँ पर डेटा को एनालाइज करने की, तो फिर यहाँ पर हमारा प्राइवेसी का इशू आ जाता है। जो 21 आर्टिकल हमारे संविधान में पार्ट थर्ड में 12 से और 35 के बीच में फंडामेंटल राइट है, तो उसका फंडामेंटल राइट होता है प्राइवेसी, तो उसका भी यहाँ पर हनन होने की बात होती है, तो इसलिए काफी कॉन्ट्रोवर्शियल इशू भी बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, ये बात कर रहे हैं यहाँ पर मैत्री एक्सरसाइज के बारे में, तो करेक्ट स्टेटमेंट आप लोगों से पूछी जा रही है। यहाँ पर सीडीएस, एनडीए या फिर कई बार आप लोग जैसे असिस्टेंट कमांडेंट का एग्जाम देते हैं तो यूपीएससी के द्वारा जो एग्जाम कंडक्ट कराए जाते हैं तो उनमें ऐसे क्वेश्चन बड़ी फ्रीक्वेंटली पूछे जाते हैं और यूपीएससी के प्रीलिम्स में भी कई बार ऐसे क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं। तो देख लेते हैं क्वेश्चन का क्या है, बेसिकली करेक्ट स्टेटमेंट पूछा गया है। तो Indo Russia joint military exercise के बारे में बात की जा रही है, तो ये है मैत्री। दूसरी स्टेटमेंट बोला गया कि एक एनुअल इवेंट है जो कि कंडक्ट किया जाता है ऑल्टरनेटिवली, यानी कि एक बार इंडिया में, एक बार यहाँ पर रसिया में, और 2006 से हम लोग इसको एंजॉय कर रहे हैं। तीसरी स्टेटमेंट में बोला गया कि यहाँ पर ये इस बार का जो हुआ है ये मेघालय के अंदर हुआ है 2019 का एडिशन। करेक्ट स्टेटमेंट आप लोगों को बतानी है। ए में बोला गया वन एंड टू, बी में बोला गया टू ओनली, सी में बोला गया थ्री ओनली, डी में बोला गया ऑल ऑफ द अबव. सही आंसर क्या है यहाँ पर ए बी सी एफ डी। तो जो सही आंसर है इसका यहाँ पर यह है सी, यानी कि थर्ड स्टेटमेंट ओनली सही है, बाकी फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट गलत है। रीजन क्या है? रीजन यहाँ पर ये है, ये इंडो रसिया नहीं है, यहाँ पर ये ये इंडो और थाईलैंड के बीच की एक्सरसाइज है, यानी कि इंडिया और थाईलैंड के बीच की एक्सरसाइज है जो कि 2006 में स्टार्ट की गई थी, पहली बात। दूसरी बात यहाँ पर ये फिर से गलत हो गया क्योंकि रशिया के बारे में बात की जा रही है, ये ऑल्टरनेटिवली इंडिया और थाईलैंड के बीच में होती है। अब की बार जो हुई है यहाँ पर ये मेघालय में हुई है और बेसिक है यहाँ की किस तरीके से हम लोग एक दूसरे से चीजें सीखकर आगे लेकर चल सकते हैं, यानी कि एक दूसरे की आर्मी से क्या क्या हम लोग नई चीजें सीख सकते हैं, ऐसा आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। तो यहाँ पर ये काफी इंपॉर्टेंट एक ऑपरेशन आप लोग यहाँ पर इसको बोल सकते हैं जिसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं। और मैं अगर आप लोग यहाँ पर देखना चाहेंगे थाईलैंड, तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं ये हो गई हमारी कंट्री, यहाँ से इधर आएंगे तो ये थाईलैंड जो कि एक लैंड लॉक कंट्री नहीं है। जी हाँ, ये आप लोग याद रखिएगा, गल्फ ऑफ थाईलैंड भी है यहाँ पर, तो इसका मतलब लैंड लॉक कंट्री नहीं है। बैंकॉक इसकी कैपिटल हो गई। ओके, आइए अब आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात कर रहा है global anti microbial resistance resistance research and development hub के बारे में। बेसिकली जिस तरीके से आप लोग दवाइयाँ लेते हैं तो उसकी वजह से बॉडी में रेजिस्टेंस क्रिएट हो जाता है, तो उसके बारे में यहाँ पर रिसर्च करने की बात की जा रही है। तो इससे रिलेटेड कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है? पहली स्टेटमेंट में बोला गया कि यहाँ पर इसको लॉन्च किया गया मई दो में, और ये 71 सेशन जो कि वर्ल्ड हेल्थ असेंबली का था उसकी साइड बाय में इसको इसको लॉन्च किया गया और ये जी ट्वेंटी लीडर के द्वारा इसको बेसिकली कॉल किया गया, यानी कि बुलाया गया। इसका सेक्रेटरीट स्टेब्लिश किया गया बर्लिन के अंदर, यानी कि जर्मनी के अंदर, और इसके जो मेंबर हैं वो 16 जो 16 कंट्री यूरोपियन कमीशन और टू फिलेंथ्रोपिक ऑर्गेनाइजेशन और चार इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पर इसके मेंबर है एज ए ऑब्जर्वर के तौर पर। तो सही स्टेटमेंट यहाँ पर कौन सी है ये बताना है। ए में बोला गया वन एंड टू, बी में बोला गया टू ओनली, सी में बोला गया टू एंड थ्री, डी में बोला गया ऑल ऑफ the above. सही आंसर क्या है? A B C F D. तो जो सही आंसर यहाँ पर इसका ये है, ये है डी, यानी कि सारी की सारी स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। आज की डेट में काफी सारे लोग ऐसे हैं जिनका इसकी वजह से जान जा रही है, जो ये रेजिस्टेंस क्रिएट हो जाता है बॉडी में, तो उसकी वजह से कई सारे लोगों की जान जा रही है, क्योंकि बॉडी का इम्यून सिस्टम काम नहीं कर पाता है वहां पर, तो ये कई सारी प्रॉब्लम यहाँ पर देखने को मिलती है। तो इससे रिलेटेड स्टडी करने की बेसिक फोकस की गई है जी ट्वेंटी कंट्रीज के द्वारा, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं, क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में। क्वेश्चन बात कर रहे हैं यहाँ पर रोहिंग्या कम्युनिटी के बारे में, तो कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर इनकरेक्ट है ये बोला गया है। तो सबसे पहले आप लोगों को पता होना चाहिए, ये कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए माइंड में कि करेक्ट पूछा गया है इनकरेक्ट। बोला गया कि यहाँ पर ये इथनिक ये इथनिक ग्रुप है जो कि मोस्टली एक बुद्धिस्ट कम्युनिटी है। दूसरा बोला गया यहाँ पर इसको यहाँ पर फुल सिटीजनशिप ग्रांट नहीं की गई है म्यांमार के द्वारा। तीसरा बोला गया यहाँ पर इनको क्लासिफाइड किया गया है एज ए रेजिडेंट फॉरेनर और एसोसिएट सिटीजन, तो यहाँ पर ये इनको क्लासिफाइड किया गया है। करेक्ट इनकरेक्ट स्टेटमेंट बतानी है, only one, only two, both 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 two and three, और यहाँ पर फिर बोला गया ऑल ऑफ the above. तो कौन सी स्टेटमेंट क्वेश्चन के हिसाब से सही है? तो ये है आंसर यहाँ पर ए। फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है। रीजन क्या है? क्योंकि ये मुस्लिम कम्युनिटी है, ना कि यहाँ पर ये बुद्धिस्ट कम्युनिटी है। ये मोस्टली मुस्लिम कम्युनिटी के जो कैंडिडेट हैं जिनको म्यांमार की मेजोरिटी बुद्धिस्ट कम्युनिटी के द्वारा मारकर भगाया गया, और उसके चलते ये जो पर्टिकुलर एरिया म्यांमार का जहां पर ये रहते थे वहां से जब इनको भगाया गया तो ये बांग्लादेश में पहुंचे। हमारी कंट्री में भी लगभग चार हजार के चालीस हजार के करीब है, और बांग्लादेश में ये माना जा रहा है लगभग छह से सात लाख के करीब आज के डेट में रोहिंग्या कम्युनिटी है। वापस जा नहीं रहे क्योंकि जान का खतरा काफी ज्यादा है, तो इसके चलते काफी न्यूज में रहते हैं। और इनके ऊपर आज के डेट में ये माना जाता है कि वर्ल्ड में सबसे ज्यादा अत्याचार हो रहा है एक तरीके से, यानी कि ये स्टेटलेस रेजिडेंट यहां पर बन चुके हैं, कोई भी कंट्री इनको एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है, और इशू भी एक ऐसा बन चुका है कि कोई ढंग से उसको रिकॉग्नाइज करने के लिए भी तैयार नहीं है। ठीक है, आंसर ए हो गया। आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, यहाँ पर बात कर रहे हैं सैल्मोनेला, ये यहाँ पर इसके बारे में बात की जा रही है, ये क्या है इसके बारे में डिटेल में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आप लोगों को बताना है यहाँ पर कि सेल्स मोनेला है क्या। तो इसके बारे में बात की जा रही है, एक ग्रुप ऑफ बैक्टीरिया है जिसकी वजह से एयरबोर्न इलनेस होती है, जिसको यहाँ पर सेल्स मोनेलिसिस बोलते हैं। ठीक है, ठीक है, ये हो गई पहली स्टेटमेंट इसकी। दूसरा बोला गया वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा आइडेंटिफाई किया गया है कि यहाँ पर जो सेल्स मोनेला है, यहाँ पर ये जो फोर की इंडिकेटर है डायरिया के, तो उनमें से एक है ये। इसी के साथ में नेक्स्ट बोला गया है यहाँ पर जो सिम्टम्स है, तो नालसिस, डायरिया, फीवर और यहाँ पर एब्डोमिनल जो क्रैम्प्स होते हैं वो सारी चीजें यहाँ पर देखने को मिलती है बारह से बहत्तर घंटे आफ्टर जो यहाँ पर कॉन्ट्रडिक्शन ऑफ इन्फेक्शन अगर हो जाता है यहाँ पर, ठीक है, यानी कि इसके कॉन्टेक्ट में अगर आ जाते हैं तो ये सारी चीज देखने को मिलती है। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ए में बोला गया ओनली वन, बी में बोला गया वन एंड टू, सी में बोला गया टू एंड थ्री और डी में बोला गया वन एंड थ्री। सही आंसर यहाँ पर क्या है? A B C F D.
तो जो सही आंसर है यहाँ पर ये इसका सी, यानी कि सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है। पहले आप लोग जान लीजिए। सबसे पहले बोला गया यहाँ पर ये वायरल एक तरीके से यहाँ पर इसको बोला गया यहाँ पर ये बैक्टीरिया जो cause of airborne disease, airborne disease नहीं है ये, यहाँ पर बात की जा रही है किसके बारे में, डायरिया के बारे में। बच्चों को कई बार सुना होगा आप लोगों ने, दस्त लग जाते हैं जिनकी वजह से बच्चों की डेथ भी हो जाती है। तो यहाँ पर ये तीन चीजें आप लोग याद रखिएगा बेसिकली। एक तो रोटा वायरस ये आप लोगों को देखने को मिलता है, जैसे बैक्टीरिया लाइक यहाँ पर अभी हम लोगों ने बात की, यहाँ पर सेल्स ये यहाँ पर है, यहाँ पर है सैल्मोनेला, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो गया बैक्टीरिया, और इसी के साथ में पैरासाइट, पैरासाइट बोला गया G I G I A R D I A, giardia, ठीक है। तो ये पैरासाइट है जो कि यहाँ पर सारे डायरिया के कॉजेज होते हैं बेसिकली। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा बोला गया है कि हाँ इनके ऊपर ध्यान रखना है, जिसकी वजह से बच्चों की जान जाती है काफी लार्ज स्केल पर, ठीक है। और ये सारी चीजें होती हैं जैसे कि जी मचलना हो गया, दस्त हो गया, पेट में ऐठन टाइप की हो जाती है, तो वो सारी चीजें यहाँ पर इसकी वजह से होती है। आंसर सी है। आगे चलता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने यहाँ पर बात कर रहा है national pension scheme for trader and इस जो सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन है उनके लिए, तो कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर सही है कि जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उससे रिलेटेड। तो एक एक कर कर यहाँ पर नजर डालते हैं। सबसे पहले बोला गया है बेनिफिशरी को रिक्वायर्ड पड़ेगा यहाँ पर आधार कार्ड, सेविंग अकाउंट होना चाहिए या, या फिर जनधन का अकाउंट होना चाहिए, पासबुक होनी चाहिए, तो ये बेसिकली उसकी रिक्वायरमेंट है। दूसरा बोला गया जो एज होनी चाहिए वो 18 से लेकर 40 के बीच में होना चाहिए। तीसरा बोला गया है G S T I N, तो ये जीएसटी का जो आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है उसकी बात की जा रही है। तो ये ओनली उनके पास का जिनका टर्नओवर 50 लाख होता है उसका यहाँ पर बेसिकली मतलब जिनका टर्नओवर यहाँ पर 50 लाख के करीब होता है तो बेसिकली उनको यहाँ पर ये जीएसटी नंबर दिया जाता है, ठीक है। तो ये भी रिक्वायर्ड रहेगा। तो कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है ये बतानी है। ए में बोला गया वन एंड टू, बी में बोला गया वन एंड थ्री, सी में बोला गया टू एंड थ्री, डी में बोला गया ऑल ऑफ the above. सही आंसर क्या है, A B C F D. जो सही आंसर है वो है इसका ए, यानी कि फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट सही है। ये सारे डॉक्यूमेंट यहाँ पर रिक्वायर पड़ेंगे अगर यहाँ पर आप लोगों को इसका पार्ट बनना है। इसी के साथ में 18 से 40 की एज के बीच में आप लोग यहाँ पर इसको ज्वाइन करेंगे, फिर 60 साल की एज के बाद में 3000 रुपए की पेंशन मिलना स्टार्ट हो जाएगी। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं जीएसटीएन नंबर के बारे में। तो इसको बोलते हैं जीएसटीआईएन, यानी कि goods and service tax identification number. ये 15 डिजिट का नंबर होता है। पहले यहाँ पर टैक्स आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है जिसको इससे अब रिप्लेस कर दिया गया जब से हमारी कंट्री में जीएसटी इंप्लीमेंट किया गया है। और जिनका टर्नओवर यहाँ पर 40 लाख से ऊपर होता है तो उनको यहाँ पर जीएसटी नंबर की जरूरत पड़ती है, ठीक है। तो यहाँ पर 50 जो बोला गया है ये गलत बोला गया है, तो इसलिए आंसर क्या सही है, आंसर इसका ए सही है। यूपीएससी में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इसके बारे में बात करते हैं। बात की जा रही है यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के बारे में, यानी कि 1919 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था उसका कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। बोला गया सेपरेशन ऑफ पावर जुडिशरी और लेजिस्लेटिव के बीच में की गई इसके द्वारा। जुरिडिक्शन जो सेंट्रल और प्रोविंशियल गवर्नमेंट का था वो यहाँ पर डिफरेंट किया गया अलग अलग। बात की जा रही है यहाँ पर power of secretary of state for and viceroy, इसको यहाँ पर देखा गया नन ऑफ the above. सही आंसर क्या है, A B C F D. सही आंसर है यहाँ पर इसका बी, यानी कि यहाँ पर जो सेंट्रल और जो प्रोविंशियल मैटर थे उनको अलग किया गया। प्रोविंसेस बोला जाता था राज्य यानी कि स्टेट, ओके।
तो आज की डेट में भी कनाडा में प्रोविंसेस बोला जाता है, जैसे हमारी कंट्री में राज्य स्टेट बोला जाता है। 28 राज्य है हमारी कंट्री में, तो वहां पर प्रोविंसेस बोला जाता है, हमारी कंट्री में राज्य बोला जाता है। तो जो वॉइस राय की पावर है, ट्रांसफर सब्जेक्ट बोला गया और रिवर्स सब्जेक्ट बोला गया। तो जो रिजर्व सब्जेक्ट है वो यहाँ पर वॉइस राय के अंडर में और ट्रांसफर पावर यहाँ पर ये बेसिकली दे दी गई, जो एक तरीके से डाइल्यूट की गई, जो कि यहाँ पर इनकी पावर हुआ करती थी, यानी कि दूसरे लोगों को भी थोड़ी पावर दी गई, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर इसको डायर्ची के नाम से जाना गया, D I A R C H Y, ठीक है। तो ये भी इसी का कॉन्सेप्ट था। आंसर है बी। आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात कर रहा है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के बारे में। यूपीएससी 2015 में क्वेश्चन पूछा गया है, तो यहाँ पर कौन सी स्टेटमेंट सही है ये बारा जा रहा है। तो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो नंबर है यहाँ पर इंडस्ट्रियल वर्कर के लिए, उसके बारे में बात की जा रही है कि कौन यहाँ पर इसको पब्लिश करता है। पहला बोला गया रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, दूसरा बोला गया यहाँ पर डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर, तीसरा बोला गया द लेबर ब्यूरो, चौथा बोला गया department of personnel and training. सही आंसर क्या है? A B C F D. सही आंसर यहाँ पर इसका सी। बात की जा रही है बेसिकली इंडस्ट्रियल वर्कर के लिए, तो लेबर डिपार्टमेंट यहाँ पर वैसे भी आप लोग कॉमन सेंस से इसका आंसर दे सकते हैं। पहले जो स्टार्टिंग में इसको स्टार्ट किया गया था 1960 के लगभग में स्टार्ट किया गया था, जब बेस माना जाता था यहाँ पर, यानी कि बेस जो था 1960 था स्टार्टिंग में, तो 100 था यहाँ पर। आज की डेट में जो लेटेस्ट बेस यूज किया जा रहा है इसको वो 2001 है। 2001 का लेटेस्ट बेस यूज करके यहाँ पर इसको हम लोग यूज करें, जो कि 100 माना जाता है। बेस का मतलब ये होता है कि उसके साथ में रेफरेंस आप लोग लेकर उसको काउंट कर सकते हैं कि हाँ क्या ये ऐसे सही हो रहा है जो यहाँ पर बोला गया है, तो उस तरीके से आप लोग इसको देख सकते हैं। तो यहाँ पर ये बेस है फिलहाल इसका 2001, जो कि कई बार क्रिटिसाइज भी किया जाता है कि काफी पुराना बेस हो चुका है, इसको अब अपडेट कर देना चाहिए, क्योंकि लगभग 20 साल मोटे मोटे तौर पर आप लोग बोल सकते हैं, तो इसको अपडेट करने के लिए भी कई बार गुहार रहती है, तो इसलिए भी ये न्यूज में रहता है। इन्फ्लेशन काउंट करता है कि महंगाई कितनी है। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। I hope कि आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। अगर लेक्चर आप लोगों को पसंद आता है तो आप लोग रिवीजन के लिए पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम से जाकर। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मिल जाएगा। इसी के साथ में मेरे साथ कनेक्ट रह सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर, वो भी सारे लिंक वीडियो के नीचे आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। बाकी चीजों को लाइक और शेयर जरूर किया कीजिए अगर आप लोगों को पसंद आती है, और जितना ज्यादा आप लोग इसको फैलाएंगे हमारा परिवार उतना ही ज्यादा बड़ा होगा। तो कोशिश कीजिए कि आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा, दो आदमियों को अगर ढंग से कुछ एजुकेशन अच्छी मिल जाएगी तो आप लोगों को हमेशा दुआ ही देगा वो, ठीक है। तो कोशिश ये कीजिए कि चीजों को जरूर शेयर कीजिए और पढ़ा भी दिया कीजिए जब भी आप लोगों को टाइम मिले तो। मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो यार। तब तक के लिए जय हिंद।